Hello everyone, welcome back to my channel Madhuri kitchen blog. आज हम बनाने जा रहे हैं एकादशी व्रत में खाने के लिए चटपटी सी सब्ज़ी, जिसके लिए हमने आलू सुबह ही बॉयल करके रख लिया है और इसे हम छील लेंगे और छील के हम इसे इस दूसरे तरीके से कट करेंगे, गोल गोल शेप में कट करेंगे। आलू हमारा छिल गया है। अब हम चलते हैं गैस पे कढ़ाई रख लेंगे। कढ़ाई को हम थोड़ा ज़्यादा गर्म कर लेंगे, हीट कर लेंगे और इसमें हम हरी मिर्च काट के डाल देंगे। आप चाहें तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, साबुत या पिसी हुई भी मिर्च डाल सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे तेल। मिर्च हमारी कट गई है। कढ़ाई में हम तेल डालेंगे थोड़ा सा सनफ्लावर। इसमें हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे। जीरे को हम चटकने देंगे। जीरा चटक गया। अब हम हरी मिर्च डाल देंगे इसमें। अब इनको हम अच्छे से ब्राउन होने देंगे। तब तक हम आलू आप देख सकते हैं ये वाली गोल शेप में ऐसे ही कट करेंगे। ऐसे काफ़ी अच्छी सब्ज़ी बनके तैयार हुई थी, चटपटी सी। ये देखिए, अब इसको हम डाल देंगे कढ़ाई में, क्योंकि मिर्ची और जीरा जल चुका है। अभी हम थोड़े से और हमको आलू काटना है। इस तरह की सब्ज़ी आप ज़रूर बनाइए और इसे दही से खाइए। अगर दही पसंद हो, नहीं तो आप उसमें थोड़े से नींबू निचोड़ दें। काफ़ी टेस्टी सब्ज़ी बन के तैयार होती है। और कुछ इसमें मूंगफली के भुने हुए दाने डाल दें, अगर पसंद हो तो। आपके पसंद के ऊपर है, जो भी आप कर सकते हैं। ये इसमें हम टमाटर डाल देंगे, एक दो तीन जितना भी आपको डालना, खट्टा करना हो। वैसे ये वाले टमाटर खट्टे होते नहीं हैं, लेकिन टेस्ट देते हैं थोड़े थोड़े। इन्हें हम अच्छे से डाल देंगे। पहले नहीं डालेंगे, पहले डालने से सब्ज़ी जो है कुरकुरी नहीं होती है, इसीलिए इसको हम ऊपर से ही डालेंगे, क्योंकि हमें सब्ज़ी को थोड़ा लाल करना है। अब इसमें हम सेंधा नमक डाल देंगे। आप जो चीज़ें ना खाते हो उसको बिल्कुल स्किप कर दें। अब इसे हम सबसे पहले जो है धीमी आंच पे करेंगे, ताकि ये नीचे से अच्छे से पक जाए। उसके बाद जब थोड़ा सा ये इसमें सूख जाएगा इसका मॉइस्चर, तब इसे हम तेज़ आंच करेंगे। हाई फ्लेम पे जो है फ्राई करेंगे। जैसे आप कोई चीज़ फ्राई करते हैं उसी तरीके से हम इसे फ्राई कर देंगे। और इन सब्ज़ी को भी बनाने में थोड़ा टाइम देना पड़ता है आपको, कम से कम दस से पंद्रह मिनट लगेगा, तभी ये अच्छे से फ्राई होंगे, कुरकुरे होंगे, क्रिस्प होंगे खाने में।
ये देखिए कितना यम्मी से सब्ज़ी बन के तैयार हो गया है। सब्ज़ी हमारी लगभग बन गई है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसमें हम मूंगफली के दाने डाल देंगे। दही हम अभी नहीं खाएँगे, दोपहर में हम दही से खाएँगे। I hope हमारी ये रेसिपी आपको पसंद ज़रूर आएगी। पसंद आएगी तो इसे बना के ट्राई ज़रूर करिएगा व्रत में खाने के लिए चटपटा सा फलाहार। Thank you all of you friend.